नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत जी हां sachin pilot से। sachin pilot से शुरुआत इसलिए कर रहे हैं क्योंकि sachin pilot को आने वाले समय में कांग्रेस पार्टी में बड़ी जिम्मेदारी मिलने वाली है। कांग्रेस पार्टी में क्या बड़ी जिम्मेदारी मिलेगी और कैसे sachin pilot का भविष्य अब सुनहरा दिखता नजर आ रहा है, इस पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं राजस्थान मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर। राजस्थान मंत्रिमंडल विस्तार जो हुआ राजस्थान में, जिन नए मंत्रियों को जगह दी गई है वो sachin pilot को ध्यान में रखते हुए किया है। sachin pilot बीते काफी समय से कांग्रेस पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी से नाराज चल रहे थे। पार्टी नेता rahul gandhi और priyanka gandhi से भी नाराज थे। sachin pilot की नाराजगी को देखते हुए सोनिया गांधी इतना डर गई थी, उन्हें ऐसा लगने लगा कि अगर sachin pilot ने कांग्रेस का साथ छोड़ दिया तो राजस्थान में <coughs> कांग्रेस के लिए मुश्किलें बढ़ जाएंगी। तो यहाँ पर बहुत बड़े हद तक ये देखा जा रहा है कि फिलहाल sachin pilot को ध्यान में रखते हुए राजस्थान का मंत्रिमंडल विस्तार किया गया, यानी sachin pilot को खुश किया जा रहा है। आने वाले समय में कांग्रेस पार्टी युवाओं को बड़ा मौका देने की तैयारी कर रही है और राजस्थान ही नहीं, राजस्थान में तो sachin pilot का मुख्यमंत्री बनना तय है, क्योंकि साल 2023 के विधानसभा चुनावों से पहले sachin pilot के लिए रास्ता साफ हो चुका है। ashok gehlot हार मानते नजर आ रहे हैं। ashok gehlot का खेमा कमजोर पड़ चुका है और ashok gehlot के जो भी करीबी विधायक थे उन्होंने भी अब sachin pilot का दामन थाम लिया। ऐसे में एक और जहां sachin pilot को राजस्थान में मुख्यमंत्री बनता हुआ जनता देखेगी, तो वहीं अगले साल उत्तर प्रदेश में sachin pilot को बड़ी जिम्मेदारी मिलती नजर आ रही है। यानी कि अगले साल उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने वाले, चुनाव से पहले priyanka gandhi को sachin pilot की जरूरत है। दरअसल priyanka gandhi ये देख रही हैं कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश का वोट निकालना कांग्रेस के लिए इतना आसान नहीं है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश का वोट अगर कांग्रेस को चाहिए तो sachin pilot को उत्तर प्रदेश लाना पड़ेगा। sachin pilot गुर्जर समुदाय से आते हैं और पश्चिमी उत्तर प्रदेश पूरा जाट लैंड है और जहां पर अगर देखा जाए तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जो जाट गुर्जर है इनका बहुत बड़े हद तक राकेश टिकैत पर कब्जा दिखता नजर आ रहा है। यानी कि राकेश टिकैत जो है पश्चिमी उत्तर प्रदेश के वोटर पर नजर बनाए, तो अगर कोई जो है वो पश्चिमी उत्तर प्रदेश के वोटर्स को बिगाड़ सकता है, वहां पर वोट निकाल सकता है, तो वो sachin pilot है। क्योंकि sachin pilot ने राजस्थान में जितनी पकड़ अपनी मजबूत बनाई है, ठीक उसी तरह की मजबूत पकड़ वो उत्तर प्रदेश में बनाते नजर आएंगे। इसीलिए एक और जहां sachin pilot को राजस्थान में बड़ी जिम्मेदारी मिलती दिखाई दे रही है, यानी कि उनका मुख्यमंत्री बनने का रास्ता साफ हो गया है। वहीं उत्तर प्रदेश में भी बड़ी जिम्मेदारी संभालते नजर आएंगे sachin pilot. लेकिन अगर उत्तर प्रदेश में sachin pilot ने अपनी स्थिति को मजबूत किया और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के वोट को अपनी तरफ कर लेते हैं तो बहुत बड़े हद तक sachin pilot की जीत होगी और आने वाले समय में कांग्रेस के अध्यक्ष पद की कमान sachin pilot संभालते नजर आएंगे। दरअसल कांग्रेस पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी अभी कुछ समयों तक के लिए ही कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष पद को संभाल रही हैं, लेकिन सोनिया गांधी भी ये जानती हैं कि अध्यक्ष पद की कमान ऐसे नेता को दी जानी चाहिए जो पार्टी को बेहतर ढंग से चला सके, जो पार्टी का नेतृत्व बेहतर ढंग से कर सके और पार्टी के सभी नेता उस पर विश्वास करें। तो यहाँ पर sachin pilot ऐसे नेता हैं जिनकी छवि बहुत ही साफ है। sachin pilot ऐसे नेता हैं जो शुरू से पार्टी के लिए मेहनत कर रहे हैं और शुरू से तमाम पार्टी के नेता उन पर विश्वास भी करते नजर आ रहे हैं। तो यहां पर देखा जा रहा है कि आने वाले समय में कांग्रेस के अध्यक्ष पद की कमान sachin pilot संभालते नजर आएंगे। देखिए, sachin pilot अगर अध्यक्ष पद की कमान संभालेंगे तो कांग्रेस पार्टी के वोट शेयर का ग्राफ कहां जा रहा है और कांग्रेस पार्टी के वोटर्स कहां जा रहे हैं, जनता का रुख किस ओर रहेगा, ये समझिए। अगर कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष पद की कमान sachin pilot संभालेंगे तो इससे कांग्रेस पार्टी का ग्राफ बेहतर ढंग से आगे बढ़ेगा। यहां तक कि मैं बात करूं तो जब हम लाइव प्रोग्राम करते हैं, बहुत सारे दर्शक हमारे साथ जुड़ते हैं, राजस्थान से, उत्तर प्रदेश से, पंजाब से, देश के कई राज्यों से जुड़ते हैं। और एक सवाल जब हमने पूछ लिया कि अगर कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष पद की कमान sachin pilot के हाथों में दी जाती है तो तस्वीर कितनी बदलेगी, कांग्रेस की स्थिति कितनी बदलेगी, तो 80 से 90 प्रतिशत जो जनता हमारे साथ जुड़ी उन्होंने sachin pilot के अध्यक्ष बनने पर हामी भर दी। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष पद की कमान अगर sachin pilot के हाथों में सौंपी जाएगी तो कांग्रेस को लोकसभा चुनाव जीतने से कोई नहीं रोक पाएगा, क्योंकि राजस्थान में जिस तरह मजबूत पकड़ sachin pilot ने बनाई और जिस तरह जनता sachin pilot पर विश्वास करती है। देखिए, लोकप्रियता अगर sachin pilot की देखी जाए तो वो राजस्थान तक सीमित नहीं है, पूरे देश में sachin pilot की लोकप्रियता है और देश की जनता sachin pilot को अपना नेता मानती भी है, चाहे देश का युवा हो या वैसे जनता हो, तो sachin pilot पर विश्वास करती है। तो यहाँ पर यह देखा जा रहा है कि sachin pilot पर विश्वास बहुत बड़े हद तक देश की जनता का हो जाएगा और देश की जनता का विश्वास sachin pilot पर होना यानी कांग्रेस के वोट शेयर में वृद्धि। अभी तक कांग्रेस का वोट शेयर जो वोट परसेंटेज था वो लो पर दिखता नजर आ रहा था, लेकिन उत्तर प्रदेश में जब से priyanka gandhi की एंट्री हुई है तब से कांग्रेस के वोट शेयर बढ़ रहे हैं। और अभी हाल ही में राजस्थान मंत्रिमंडल में जो फेरबदल हुआ है sachin pilot को ध्यान में रखते हुए किया गया है, इससे भी कांग्रेस का वोट शेयर बढ़ रहा है। यानी कांग्रेस अब युवाओं को मौका दे रही है और इससे देश की जनता, देश का युवा ये देख रहा है कि कांग्रेस युवा को मौका दे रही है, यानी कि युवाओं के लिए कांग्रेस पार्टी आने वाले समय में काम करती नजर आएगी। तो फिलहाल sachin pilot के लिए रास्ता साफ होता चला जा रहा है। sachin pilot बीते काफी समय से इस बात का इंतजार भी कर रहे थे कि आखिरकार पार्टी में उन्हें कब बड़ा स्थान दिया जाएगा, पार्टी में कब उन्हें बड़ी जिम्मेदारी मिलेगी, लेकिन यहां पर तो जिम्मेदारियों की फेहरिस्त लग गई है, लंबी लाइनें दिखती नजर आ रही है। एक और जहां राजस्थान में उनका मुख्यमंत्री बनना तय है, उत्तर प्रदेश में भी बड़ी जिम्मेदारी देने का मन बनाया जा रहा है। आने वाले समय में कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष पद की कमान भी sachin pilot के हाथों में सौंपी जा सकती है। तो यहाँ पर sachin pilot ने जिस तरह धैर्य के साथ काम लिया है, sachin pilot ने जिस तरह धैर्य के साथ आ, काम करते नजर आए, उससे ये साफ पता चल रहा है कि वाकई मौजूदा समय के अंदर sachin pilot के लिए आसार अच्छे दिखाई दे रहे हैं। मौजूदा समय में sachin pilot के लिए वक्त अच्छा दिखाई दे रहा है। और फिलहाल अगर हम यहाँ पर बात करें तो sachin pilot जैसे नेताओं की जरूरत कांग्रेस पार्टी को है। कांग्रेस sachin pilot पर जितना बड़ा दांव चलेगी उतना बड़ा फायदा कांग्रेस को होता नजर आएगा, कांग्रेस के वोट शेयर बढ़ते नजर आएंगे। तो फिलहाल राहुल और priyanka gandhi भी पूरी तरह से sachin pilot पर जोर देते नजर आ रहे हैं। राहुल और priyanka gandhi ये बात जानते हैं कि कांग्रेस पार्टी में अगर युवाओं को मौका दिया जा रहा है, कांग्रेस पार्टी में अगर युवाओं पर बहुत बड़ा फोकस किया जा रहा है, तो ऐसे में बड़ा चेहरा sachin pilot जो है उनको पीछे नहीं रखा जाएगा। तो sachin pilot है जो युवाओं को आगे लेकर चलने का काम कर सकते हैं और sachin pilot जैसे नेताओं को जिम्मेदारियां सौंपकर कांग्रेस बड़े स्तर पर युवाओं को अपने साथ जोड़ सकती है। तो कांग्रेस ने जो मुहिम शुरुआत की है, जी हाँ, सदस्यता अभियान की, इस अभियान के जरिए कांग्रेस एक और जहां बड़े स्तर पर युवाओं को अपने साथ जोड़ती चली जाएगी, एक और जहां कांग्रेस पार्टी युवाओं को अपने साथ जोड़ेगी, वहीं दूसरी तरफ ये देखा जा रहा है कि sachin pilot जैसे नेताओं को अब जिम्मेदारियां मिलना दिखता नजर आ रहा है। फिलहाल उत्तर प्रदेश में स्थिति क्या नजर आएगी ये देखने वाली बात है, लेकिन उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव से पहले priyanka gandhi की मदद के लिए sachin pilot राजस्थान की रा-, उत्तर प्रदेश की राजनीति में उतर सकते हैं, जिससे वो पूरी तरह से बीजेपी का खेल बिगाड़ते नजर आएंगे। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।